हमारे साथ बात करने के लिए शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती जी महाराज हैं। सर, स्वामी जी, आप दिल्ली आए हैं चतुर्मास के दिन और कई महीने तक दिल्ली में प्रवास करना है, क्या मकसद है इसका? सबसे पहले यहाँ शुरुआत करें।
ये हमारी परंपरा है कि हम सन्यासियों को चातुर्मास्य व्रत एक जगह पर रह करके करना होता है। तो चातुर्मास में चार मास होते हैं। मास शब्द जो है उसके दो अर्थ बताए गए हैं शास्त्रों में। एक मास का मतलब होता है महीना, जो कि प्रचलित भी है आम लोगों के बीच में, यही है कि मास माने महीना, तीस दिन। और दूसरा अर्थ है पक्ष, माने पंद्रह दिन। तो पंद्रह दिन को भी मास कहते हैं और तीस दिन को भी मास कहते हैं। तो दोनों पद्धतियां हैं। कुछ लोग एक पक्ष को एक मास मान करके सावन के दो पक्ष और भादों के दो पक्ष, ऐसे चार मास करके चातुर्मास्य करते हैं। और कुछ लोग मास को मास ही मान करके, महीना मान करके सावन, भादों, क्वार और कार्तिक, ऐसे चार महीना करते हैं। तो हम लोग पक्षो वही मासः के पक्ष वाले हैं, इसलिए सावन पूरा महीना और भादों पूरा महीना किसी एक जगह पर ही हमको रहना है। तो दिल्ली के लोगों ने अनुरोध किया था कि इस बार दिल्ली में आप विराजमान रहिए, तो हम आज यहाँ आ गए हैं और अब यहाँ अगले चार मास माने चार पक्ष रहेंगे।
शंकराचार्य शंकराचार्य जी, अगर बात की जाए, आपके हाल के कई ऐसे बयान आए जिसको देश भर में चर्चा की गई, चाहे आप केदारनाथ मंदिर में सोना घोटाले के लेकर जो बात आपने की थी, देश भर में उसको लेकर चर्चा हुई, वो जो आपने बयान दिया था उसके पीछे क्या कारण थे? क्या जो समिति ने उसको लेकर जांच को लेकर मना कर दिया कि उसमें कोई घोटाले नहीं हुए, जो आपने बोला तो उसके पीछे भी क्या कारण होगा, वो कारण जानना चाहते हैं।
नहीं नहीं, कारण का मतलब ये है कि ये बताइए कि आप जो चैनल पे आपने दिखाते हो News India पर, उसको हम सच माने कि झूठ माने? सच ही मानना पड़ेगा ना, सच मान के ही तो लोग देखते हैं। तो आपके सभी चैनलों पर लगभग और सभी प्रिंट के अखबारों में समय समय पर ये समाचार प्रकाशित किए गए कि केदारनाथ में 230 किलो सोना लगाया जा रहा है किसी दानी भक्त के द्वारा। ये भी रिपोर्टिंग समाचारों की है, इंटरनेट पे पड़ी हुई है, कभी भी खंगालेंगे, साफ अनेक अखबारों का निकल करके आ जाएगा कि मुंबई से विशेष सुरक्षा के अंतर्गत एक ट्रक में रख करके वो सोना लाया जा रहा है। फिर रिपोर्टिंग हुई कि वो सोना गौरी गोपीगंज गौरी कुंड आ चुका है और वहाँ से सत्रह किलोमीटर जो पैदल चल करके जाता है केदारनाथ के लिए रास्ता, अठारह कचरों पर लाद करके वो सोना वहाँ ले जाया जा रहा है। फिर वहाँ पर समाचार छापे गए हैं और न्यूज उस पर चलाए गए हैं कि वहाँ पर अमुक टीम अमुक टीम आ रही है। फिर वो चांदी जो मढ़ी गई थी उसको निकाला जा रहा है, उसके बाद सोना फिर से मढ़ा जा रहा है और ये सब हुआ। फिर उसके बाद मढ़े जाने के बाद का वीडियो गर्भगृह के अंदर से आप ही के चैनल के लोगों ने और फोटो छापे गए और चलाए गए कि वहाँ पर दो सौ तीस किलो सोना मढ़ दिया गया और भव्य हो गया है, दिव्य हो गया है, क्या कहना है। इसके बाद फिर उस सोने की सुरक्षा के लिए मांग की गई, वो भी अखबारों में रिपोर्टिंग हुई। उसके बाद उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने आईटीबीपी के जवानों को वहाँ पर ड्यूटी लगा दी और वो ड्यूटी अभी तक चलती रही निरंतर कि इतना सारा सोना है इसलिए सुरक्षा बहुत ज़रूरी है। तो इतना सारा पैसा खर्च किया गया, इतना सब किया गया।
इस, इस बीच में कमेटी का कोई खंडन नहीं आया कि नहीं नहीं ये सो समाचार जो छापे जा रहे हैं ये निराधार हैं, ऐसा कोई सोना वहाँ नहीं लगाया जा रहा। अब वहाँ पर जब पट खुला पिछली बार, और हम लोग भी वहाँ पर थे, और जैसे ही पट खुला लोग पूजा करने के लिए गए, पहले तो लोगों का पूजा में ध्यान था, फिर वहाँ के जो नित्य के लोग हैं उनका ध्यान गया, फिर उन्होंने आके बाहर चिल्लाया कि साहब वो तो सोना तो है ही नहीं, वहाँ तो सब पीतल है। तो ऐसी परिस्थिति में बड़ा हल्ला मचा, सबको बड़ा आश्चर्य हुआ कि ये क्या हो गया। उसके बाद फिर जांच की मांग की जाने लगी, कमेटी के लोग कहने लगे नहीं नहीं ये नहीं है वो नहीं है, फिर कहने लगे कि नहीं 228 किलो नहीं है, दो बाईस दशमलव आठ, बीच में दशमलव लगा करके कहने लगे कि 22 किलो केवल सोना है। तो अब ये बताइए कि 22 किलो सोना ट्रक में रख करके आता है, 22 किलो सोना के लिए 18 खच्चर लगते हैं ऊपर ले जाने के लिए। 18 खच्चर को अगर 22 से आप भाग देंगे तो सवा किलो के करीब भी नहीं निकलेगा। तो क्या एक खच्चर पे सवा किलो सोना लाद करके ले जाया गया था? इतने सारे खच्चर फिर क्यों हायर किए गए? और दूसरी बात यह है कि ये जब सब रिपोर्टिंग हो रही थी उस समय कोई कमेटी का खंडन नहीं आया कि ये सब समाचार जो मीडिया चला रहा है बिल्कुल गलत है, तथ्यहीन है, आधारहीन है। उसके बाद अब कहा जा रहा है कि ये जो सोना का प्रकरण है इससे प्रदेश सरकार का और बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति का कोई लेना देना नहीं है। क्या ऐसा हो सकता है कि हम अगर किसी, हम किसी समिति में हैं और किसी समिति के निगरानी में कोई मंदिर परिसर है और वहाँ पर जो घटना हो रही है उससे हमारा कोई लेना देना नहीं। दूसरे फिर कहा जा रहा है कि मंदिर समिति और सरकार से उसका कोई लेना देना नहीं, एक दानी था वो आया, आकर के उसने लगाया और चला गया, हमें क्या लेना देना है। क्या ऐसा होता है? क्या बिना हमारी अनुमति के हमारे परिसर में कोई आकर के काम कर सकता है? मान लो काम कर भी ले, कि हम ना बोलें कि चलो कम से कम लेके आया है, कुछ नहीं बोलते हैं, अनुमति नहीं ले रहा है तो कोई बात नहीं, कम से कम हमको इतना सोना तो छोड़ के जाएगा। लेकिन जब वो जाने लगेगा तब उससे हम हिसाब किताब लेंगे ना कि कितना सोना छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि हम तो समिति है ना, हम तो प्राइवेट पर्सन नहीं है कि जितना भी था उससे क्या मतलब है, हम तो समिति हैं, हमको कल को बताना पड़ेगा कि कितना सोना हमारी कस्टडी में है, हमारे एसेट के रजिस्टर में, माने स्टॉक के रजिस्टर में हमको लिखना पड़ेगा ना। तो जब वो गया होगा तो उसने हैंडओवर किया होगा कि भाई अब इस सोने से हमारा दावा खत्म, अब आज से ये समिति का सोना है, भगवान का सोना है, आप लोग इसकी हिफाजत करिए, ये तो कहा होगा ना। तो कोई रजिस्टर में तो दर्ज हुआ होगा, कोई तो लिखा पढ़ी हुई होगी। तो अब समिति कहती है हमें लेना ही देना नहीं। फिर कहते हैं कि साहब 22 किलो केवल सोना लगाया था, 22 किलो सोना लगाया गया तो सोना लगाने के लिए चांदी क्यों हटाई गई फिर? जब 22 किलो ही लगना था तो चांदी भी तो किसी भावना से ढाई सौ तीन सौ किलो दिया था किसी ने, उन लोगों की भावना को आपने निकाल करके फेंक दिया और सोने के नाम पर, और सोना लगाया नहीं, तांबे की प्लेट लगा दी और उसके ऊपर पॉलिश कर दिया। तो जो पानी चढ़ता है सोने का, पानी तो चांदी के ऊपर भी चढ़ जाता है, चांदी जो लगी थी उसी ऊपर चढ़ा देते, वही सोने जैसा दिखने लगता। तो ऐसे अनेक प्रश्न हैं जिन प्रश्नों का उत्तर नहीं दिया गया। बार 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 मांग की गई कि जांच कराइए, जांच कराइए। लोग आज तक चिल्ला रहे हैं, किसी की सुनी नहीं जा रही है। एक पत्रकार है रावत नाम के, उन्होंने मुखर होकर के इस बात को उठाया, उनके ऊपर एफआईआर कर दिया। अब वो एफआईआर झेल रहे हैं पिछले छः महीने से। तो लेकिन जांच के नाम पे कोई गतिविधि नहीं है। अब वो कह रहे हैं कि अगर कोई प्रमाण अविमुक्तेश्वरानंद के पास है तो प्रस्तुत करें। तो सवाल ये है कि ये सब प्रमाण ही तो है, आप उस समय क्यों नहीं बोल रहे थे? और ये सब पूरे दुनिया में अखबारों के माध्यम से जन जन के पास परोसा जा रहा था। उस समय समिति की क्या जिम्मेदारी थी? कह देते कि ये सब ऐसा नहीं है, जो सच्चाई थी वो रख देते। तो आपने उस समय कोई खंडन किया हो तो उसका वीडियो जाहिर करिए, आपने तो कुछ नहीं किया। तो ऐसी परिस्थिति में सोना वहाँ पर कहा गया कि लगाया गया। हम तो आप कही यही कहेंगे कि कथित रूप से लगाया गया, लेकिन वो कथित रूप से लगाया गया सोना दर्ज क्यों नहीं हुआ स्टॉक रजिस्टर? और इतना ही नहीं, जो वहाँ बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति है, उस समिति के सदस्यों ने एक स्वर से बैठक में इसके बारे में उठाया कि हमको कन्विंस करिए। पहली बात तो यह है कि कहते हैं कि इतना सोना लगाया गया, कमेटी में पास क्यों नहीं हुआ? छोटे छोटे सामान खरीदे जाते हैं रख रखाव के, उसको भी समिति में पास करना पड़ता है कि साहब इतने रुपए का ये, इतने रुपए का ये खरीदा जा रहा है, समिति पास करती है। अथवा अचानक खर्च करना पड़ता है तो बाद में आता है कि साहब ये हमको अचानक खर्चा कर लेना पड़ा, अब इसको आप संतुष्टि दीजिए। तो बैठक में किसी भी संस्था में, हम लोग तो अनेक ट्रस्टों में हैं, अनेक समितियों में हैं, तो हमको पता है कि पहले उसको फिर वो करना पड़ता है, समिति के सदस्यों की मंजूरी लेनी पड़ती है कि हाँ ठीक है। तो किसी भी सदस्य से न तो इस बारे में चर्चा की गई, ना तो कोई प्रस्ताव पारित किया गया, ना तो कोई उनको विश्वास में लिया गया। यहाँ तक कि उन्होंने लिख करके, सार्वजनिक है पत्र, कि बाकी के जितने सदस्य हैं सब हस्ताक्षर करके पूछ रहे हैं कि हमको बताइए इस बारे में सच्चाई, लेकिन उनको बताया तक नहीं जा रहा है। तो ये सब क्या है? तो हम हम जो है, जो बात उठा रहे हैं उसके पीछे तो ये सब आधार हैं। हमको निराधार कहने वाले निराधार बात कह रहे हैं, सच्चाई ये है।
शंकराचार्य जी, इसको लेकर एक मंदिर समिति के एक सदस्य ने बयान दिया, उसने बोला कि इसमें कोई घोटाला नहीं है, आप जांच कराने को लेकर उन्होंने भी बोला है। तो आपको लगता है क्या कारण है कि वो लोग जांच नहीं करा रहे हैं या किसी प्रेशर के चलते वो जांच नहीं हो रही है?
भाई अब ये तो अनुमान लगाना पड़ेगा ना कि जब आप कहते हो कि कोई घोटाला नहीं हुआ, इतने कोलाहल के बाद देश का शंकराचार्य जिस बारे में बोल रहा है घोटाला नहीं हुआ, तो आप आमंत्रित करो कि बोलिए कौन सी जांच कराना है। हम समिति के लोग हैं, हमने बड़ी निष्ठा से यहाँ पर काम किया है, दूध का दूध पानी का पानी रिकॉर्ड रखा है, कोई गड़बड़ी हमारी नहीं है। किस शंकराचार्य जी किस समिति से, किस एजेंसी से जांच कराना चाहते हैं वो बताएं और हम संस्तुति करते हैं कि तत्काल उस जांच की जाए और हमको दाग से बरी किया जाए, ये तो उनको कहना चाहिए ना। वो ये नहीं कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि शंकराचार्य जी के पास कोई प्रमाण है तो लेके किसी कोर्ट में जाए। हमारे पास क्यों प्रमाण आएंगे? हमारे पास क्यों प्रमाण आएंगे और हम कहीं से प्रमाण बिना उसके कैसे निकालेंगे, क्यों निकालेंगे? वो भी अनैतिक होता है। प्रमाण तो कोई भी ला के दे देगा, लेकिन वो अनैतिक होगा, सही रास्ते से आना चाहिए प्रमाण। तो ऐसी परिस्थिति में जब आपके ऊपर इतना बड़ा दाग है तो आप उस दाग को धोने के लिए क्यों तैयार नहीं हो? आज तक कोई जांच क्यों नहीं? पहले एक बार जो वहाँ के पर्यटन मंत्री हैं, संस्कृति मंत्री, उनके द्वारा ये वक्तव्य भी आया, ये भी पब्लिश हुआ कि कमिश्नर से जांच कराई जाएगी। तो ठीक है, कमिश्नर की जांच राज्य सरकार कराए तो वो उन्हीं के फेवर में आती है, सब लगभग जानते हैं। लेकिन फिर भी लोगों ने कहा कि चलो कम से कम जांच तो कमिश्नर की जांच ही सही, लेकिन वो कमिश्नर की जांच भी नहीं हुई है। तो ये क्या बात है, जांच क्यों नहीं की जा रही है? और दूसरे, हम तो इतने प्रमाण बता रहे हैं, सब पब्लिक में प्रमाण है, कोई प्रमाण हमारी झोली में और हमारे थैले में नहीं है, हमारे आसन के नीचे नहीं है, सारे प्रमाण पब्लिक के बता रहे हैं, मीडिया के बता रहे हैं। आप कह रहे हैं कि साहब ये शंकराचार्य जो हैं वो राजनेताओं से ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। आप बताइए हमने कौन सी प्रेस कॉन्फ्रेंस की? हम दिल बम्बई में गए थे, वहाँ पर आप पत्रकारों ने हमको घेरा, हम किसी के घर में गए थे, वहाँ से निकल रहे थे, हमारा तो हमने तो किसी को बुलाया नहीं, हमने तो याद भी नहीं किया था, वहाँ पर घेर करके खड़े थे कि नहीं नहीं बात कर लीजिए तब जाइए। तो हमने आपके अनुरोध को स्वीकार करके बात किया, और जब आपने केदारनाथ के बारे में पूछा तब हमने कहा जो हमारे मन की पीड़ा थी वो हमारी व्यक्त हुई। तो ऐसी परिस्थिति में आप कह रहे हैं कि साहब ये नेताओं से ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, ये आरोप हमारे ऊपर लगा रहे हैं। आप कह रहे हैं कि हम राजनीति कर रहे हैं। राजनीति हम कहाँ कर रहे हैं? हम विधानसभा के बारे में नहीं बोल रहे हैं, हम आपके मुख्यमंत्री के बारे में नहीं बोल रहे हैं, हम चुनाव की पद्धति के चुनाव आयोग के बारे में नहीं बोल रहे हैं, हम तो केदारनाथ मंदिर के बारे में बोल रहे हैं, वहाँ लगाए गए भगवान को अर्पित किए गए सोने के बारे में बोल रहे हैं। क्या ये राजनीति है? क्या केदारनाथ मंदिर के बारे में बोलना राजनीति है? क्या केदारनाथ भगवान को समर्पित किए गए किसी वस्तु के बारे में बोलना राजनीति है? क्या वहाँ पर कोई अनियमितता दिखे अगर उसको पटल पर उठाया जाए तो इसको राजनीति कहा जाएगा? लेकिन आम जनता को बरगलाने के लिए इस तरह की भाषा का प्रयोग किया जा रहा है। तो हमारा ये कहना है कि अभी भी इस बात का निराकरण नहीं हुआ है। हमने कल दिखाए जाने पर मुख्यमंत्री उत्तराखंड का भी प्रेस में वक्तव्य सुना। प्रेस वालों ने उनसे केदारनाथ के सोने घोटाले के बारे में पूछा, उन्होंने भी कुछ संतोषजनक उत्तर नहीं दिया। वो भी कहते रहे कि हाँ हाँ ये बात है, ये बात है, और फिर आगे बढ़ गए। तो इसका मतलब है कि अभी भी संतोषजनक उत्तर ना तो बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति की ओर से, ना तो उसके अध्यक्ष की ओर से, और ना मुख्यमंत्री जी की ओर से आया है, क्योंकि मुख्यमंत्री जी उसका समिति के अध्यक्ष होते हैं, इसलिए उनका भी मुख्यमंत्री के रूप में तो नहीं, लेकिन बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति के अध्यक्ष के रूप में, संरक्षक के रूप में उनका भी दायित्व बनता है, और उन्हीं के द्वारा सारे सदस्य और अध्यक्ष मनोनीत किए जाते हैं, इस दृष्टि से भी उनका दायित्व बनता है। तो हम अभी भी आपसे अनुरोध, आपके माध्यम से अनुरोध करना चाहेंगे कि अभी भी जांच की बात है, आप जांच बुलाइए, आप तो मुख्यमंत्री हैं, आप केंद्र से कहिए या स्वयं खड़ी करिए और जांच का, जांच करवाइए। ये मामला अभी भी साफ नहीं हुआ है, वहाँ निश्चित रूप से कोई ना कोई घोटाला हुआ है, सोने का हुआ है।
शंकराचार्य जी, आप भी बोल रहे हैं घोटाला हुआ।
आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि 22 किलो सोना था, 228 किलो नहीं था, दो सौ बाईस दशमलव आठ किलो ऐसा अब कहा जा रहा है। हमारा ये पूछना है कि 22.8 किलो सोना 18 खच्चरों पे लाद करके गौरीकुंड से क्यों ले जाया गया? क्योंकि अखबारों में और मीडिया में रिपोर्टिंग है कि 18 खच्चरों में लाद करके वो सोना ले जाया जा रहा है। तो 22 किलो सोना 18 खच्चरों में कैसे लादा जाता है? एक किलो से थोड़ा ही ज़्यादा होता है एक खच्चर के ऊपर। तो क्या एक किलो खच्चर, एक किलो सामान लेकर के खच्चर किया जाता है? और ये, ये क्या हुआ? उसके अलावा वहाँ पर जब वो सोना लग गया, वीडियो सामने, सामने आ गया, पाबाई होने लगी, उसके बाद मांग की गई मुख्यमंत्री से कि यहाँ आईटीबीपी के जवानों को लगाइए, इतने बहुत बड़ी संपत्ति यहाँ पर है, चोरी ना हो जाए आदि। तो वहाँ पर आईटीबीपी के जवानों की ड्यूटी लगी, जाने कितने, और इतने लंबे समय तक वो लोग ड्यूटी करते रहे। तो उस सोने के नाम पर सरकारी खजाने से पुलिस के को कैसे तनख्वाह दी जाती रही उस काम के लिए? ये सब ऐसे सवाल हैं जिन सवालों का जवाब तो समिति को देना ही चाहिए।
मेरा भी शंकराचार्य जी यही सवाल है और सीधा सवाल है, जाँच क्यों नहीं हो रही और क्या कारण है? सीधा सिंपल सा, क्या कारण आपको लगता है इसके पीछे है जो जाँच नहीं हो रही? आरोप लगे हैं, जाँच होनी चाहिए, जो सत्य है वो सामने आना चाहिए।
यही जो आपने शब्द कहे, ठीक वही शब्द हम भी कह रहे हैं। जाँच नहीं हो रही है, इससे इस आशंका को बहुत बड़ा बल मिल रहा है कि कोई ना कोई घोटाला बड़ा है और जिसमें बड़े-बड़े लोग सम्मिलित हैं, इसीलिए जाँच नहीं हो रही है। अभी तो बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति पर लोग शक कर रहे थे, लेकिन अब उससे भी ऊपर के लोगों पर शक होने लग गया है कि बड़े लोग क्यों इसको जाँच नहीं करवा रहे हैं, इसका मतलब कि कहीं वो भी तो संलिप्त नहीं है। तो ये अच्छी चीज़ नहीं है। जनता के मन में हमारे जो लोग हैं, जिम्मेदार पदों पर बैठे हुए लोग, उनके प्रति अविश्वास नहीं होना चाहिए लंबे समय तक, उसका दुष्परिणाम आता है। इसलिए हम कहते हैं कि जल्दी से जल्दी दूध का दूध पानी का पानी कर दिया जाना चाहिए जांच करा कर।
शंकराचार्य जी, एक बयान आपका और आया जिसको लेकर लोगों के बीच में बहुत चर्चा हुई, उसमें यह था कि नेताओं को धर्म पर राजनीति नहीं करनी चाहिए।
हाँ तो ठीक है ना, इसमें क्या गलत है? देखिए, डॉक्टर जो है मुकदमा नहीं लड़ सकता, वकील जो है वो चीरफाड़ नहीं कर सकता, इसी तरह से पत्रकार जो है वो शासन नहीं चला सकता। सबका अपना अपना काम है। तो विपक्ष जो है वो पक्ष की तरह, पक्ष जो है विपक्ष की तरह काम नहीं कर सकता। सबके अपने अपने रोल हैं, भूमिकाएँ हैं, उनको निभाना चाहिए। धर्माचार्यों की अपनी भूमिका है कि वो धर्म स्थानों को संभालें और धार्मिक लोगों की जो धार्मिक ज़रूरतें हैं उनको पूरा करें और उनको सही मार्गदर्शन करें। अब जो लॉ एंड आर्डर को मेंटेन करने के लिए, शिक्षा और स्वास्थ्य की व्यवस्था अच्छी बनाने के लिए, जनता में सद्भावना विकसित करने के लिए हमने नेताओं को चुना है। हाँ, उनको हमने प्रतिष्ठा करने के लिए, उनको पूजा करने के लिए, उनको मंदिर बनाने बिगाड़ने के लिए नहीं चुना है। तो अब जब ये नेता लोग ये काम करने लगेंगे तो धर्माचार्यों का क्या काम है, आप बताइए। तो हमने क्या गलत कहा? हम ये कह रहे हैं कि सबकी अपनी मर्यादाएं हैं, सीमाएं हैं, अपनी अपनी सीमा में रह करके एक दूसरे को सहयोग करते हुए कार्य करना चाहिए। तो ये एक युक्ति संगत बात हमको लगता है कि है, और इसको जितना ज़्यादा व्यवहार में लाया जाएगा उतना ही एक अच्छा संबंध परस्पर सबका विकसित होगा और सब की अपनी अपनी जगह होगी जहाँ से वो समझेंगे कि हम भी देश के लिए, समाज के लिए कुछ कर रहे हैं। और जब एक ही व्यक्ति सब कुछ कर लेगा तो बाकी लोगों का क्या होगा? तो ये ठीक नहीं है। इसीलिए और दूसरे ये कहते हैं कि आप राजनीति में क्यों बोलते हो? हालांकि हम लोग राजनीति में नहीं बोलते, लेकिन जहाँ धर्म के अंदर राजनीति के लोग हस्तक्षेप करने लगते हैं, अब वहाँ तो बोलना ही पड़ेगा। हम उदाहरण के लिए आपको बताना चाहेंगे कि हम किसी सांप की बिल में जा करके डंडा नहीं फटकारते कि निकल भाग यहाँ से, लेकिन जब वो हमारे कमरे में आ जाएगा तब तो हमको डंडा फटकार के वो छी छी करना पड़ेगा ना कि भागो भागो अपनी जगह जाओ। तो वैसे ही जब हमारे मंदिर में नेता आकर के बैठ जाएं, वही मंदिर बनवाने लगें, वही जो है प्रतिष्ठा करने लगें, वही जो है शिफ्ट करने लगें मंदिर को यहाँ से वहाँ, तो हमको नहीं बोलना पड़ेगा। आखिर हम किस लिए बनाए गए हैं? केवल खाने और सोने के लिए, केवल अपना खा खा के पेट फुलाने के लिए बनाए गए हैं? नहीं, हमारे अपने धार्मिक दायित्व हैं जिनसे हम भी बंधे हुए हैं, और उन दायित्वों का निर्वहन करना हमारी जिम्मेदारी है। नहीं करेंगे तो हमको दोष पाप लगेगा, ये बात है। तो हम अपने जिस जगह पे हमको बैठाया गया है, हमको भी हमारी जनता ने, हमारे लोगों ने उम्मीद करके बैठाया है कि ये अपनी जगह बैठेंगे और धर्म के मामले में कुछ भी गड़बड़ नहीं होने देंगे। तो वो जो हमारा दायित्व है, जिसको परंपरा से ढाई हज़ार साल से तो शंकराचार्यों ने निभाया है, आज उसी पीढ़ी में हम आकर के बैठे हैं, तो हमारा भी अपना दायित्व हो जाता है। और जो शंकराचार्य हैं वो सनातन धर्म के सर्वोच्च स्थान पर उनको स्वीकृति दी गई है। इस देश के राजाओं ने उनको सिंहासन दिया है, उनको छत्र चमर दिया है कि आपको राजसत्ता की तरह का अधिकार है। राजा जो है वो जनता पर शासन करता है और आपका शासन राजाओं के ऊपर है, इसलिए आप महाराजा हैं। तो राजा गड़बड़ करने लगे तो उसके कान खींचिए आप। तो हमको परंपरा से ये दायित्व मिला है। अब उसका निर्वहन करने में लोगों को दिक्कत होती है, स्वाभाविक है। कहीं कोई अनुशासन करेगा तो जो अनुशासन करने वाला बॉस होता है उसके मातहत उसके प्रति अच्छा भाव नहीं रखते हैं, तो ठीक है, लेकिन इसके कारण हम अपना अनुशासन का दायित्व छोड़ दें ये तो नहीं हो सकता है। और हमने कोई गलत बात कही हो तो हम उदार हृदय रखते हैं। अगर कोई गलती हमसे होती है या गलत बात कही जाती है तो हमको कोई ध्यान दिलाए। ऐसे अनेक अवसर भी आए हैं जब हमसे कुछ गलती हो गई है तो हमने सार्वजनिक रूप से उसको स्वीकार किया है कि भाई ये बात हमसे प्रमाद से हो गई। लेकिन आप आरोप लगाते हो, आप बात को घुमा फिरा करके कहते हो कि ये है, नेताओं से ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंस अविमुक्तेश्वरानंद करते हैं। अरे जब ज़रूरत पड़ती है वही प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है जिसको जनता में अपनी बात कहनी होती है, और हमने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की नहीं। और अगर हमारे पास प्रेस आती है तो इसका मतलब है कि वो समझती है कि ये जो बात कहेंगे इनमें कुछ वजन होता है। ऐसे थोड़े अगर हम बिना वजन की बात कहने लगेंगे तो कौन हमारी बात सुनेगा।
अगर पत्रकार दिखा, दिखाना भी चाहेगा तो उसका चैनल बदल करके स्किप कर जाएंगे लोग। लोग जो है प्रामाणिक बात सुनना चाहते हैं, ऐसी बात नहीं है। चोर भी ईमानदार साथी चाहता है अपना, कोई कितना भी नीचे गिर गया हो वो चाहता है कि अगला अच्छा रहे। तो ऐसी परिस्थिति में आ, हमारा जो दायित्व है उस दायित्व का हम निर्वहन कर रहे हैं। हमने कभी राजनीति के बारे में कुछ नहीं कहा है। आपके क्या संबंध हैं, क्या आपकी गठजोड़ हैं, विदेशों से आप क्या संबंध रखते हैं, इस बारे में हम ज़्यादा टिप्पणी नहीं करते हैं। लेकिन जहाँ जहाँ धर्म के मामले में राजनेता या राजनीति या राजनीतिक दल आते हैं वहाँ हमको बोलना पड़ता है, ये बात है।
शंकराचार्य जी, जब मैं आपके पास आ रहा था तो मुझे आपका एक बयान याद आया अयोध्या को लेकर। आपने कहा था कि वहां पे कई मंदिर तोड़े गए थे, कई मूर्तियां तोड़ी गई थी। जो अब रिजल्ट आया 2024 में, बीजेपी तमाम अयोध्या, फैजाबाद कुछ के साथ साथ सुल्तानपुर और वो तमाम सीटें जो राम से जुड़ी थी वो हार गई। आपको क्या लगता है राजनीतिक तौर पर उसको लेकर समीक्षा हुई, अलग अलग काम आए हैं, वो तो आए हैं, लेकिन आपको क्या लगता है हारने की वजह क्या रही असल?
देखिए, हमने ये कहा था कि जो अशास्त्रीय कार्य होते हैं उनसे बचना चाहिए, क्योंकि अशास्त्रीय कार्य करने से आसुरी शक्तियाँ बलवान होती हैं, दैवी शक्तियाँ क्षीण होती हैं और करने वाले का अनिष्ट होता है। तो ये तो हमने अपने मन से नहीं कहा था, हमारे शास्त्रों में ये लिखा हुआ है। माने जो लिखा है, देखिए हमारी वाणी में वो ताकत नहीं है, लेकिन हमारे ऋषि मुनियों की वाणी में ताकत थी और वो ऋतंभरा प्रज्ञा के धनी थे, वो त्रिकालज्ञ थे, त्रिकालदर्शी, तो वो जानते थे कि किससे क्या होता है। उन्होंने कहा है तो हमने उनकी बात को दोहराया और आप देखिए उसका परिणाम निकल करके सामने आया। जब काशी में मंदिर तोड़े जा रहे थे तो हमने वहाँ पर प्रेस को वक्तव्य दिया था, आप लोगों के सबके पास आपके आर्काइव में पड़ा हुआ होगा। हमने कहा था कि ये गलत हो रहा है, ये पूजित विग्रह हैं, कोई 500, कोई 300, कोई 1000, कोई 2000, पुराणों में भी कई का जिक्र है, आप इनको तोड़ करके उठा करके फेंक दे रहे हैं, ये ठीक नहीं है। त्रीणि तत्र प्रजायन्ते दुर्भिक्षम मरणम भयम, दुर्भिक्ष मरण और भय होता है इससे। और फिर हमने ये भी कहा था कि ये विश्वनाथ हैं, विश्वनाथ में अगर ये सब करोगे तो पूरे विश्व में दुर्भिक्ष मरण और भय होगा। और उसके एक साल के अंदर ही पूरे विश्व में विभीषिका आई थी, हाहाकार मचा था, दुर्भिक्ष भी हुआ, मरण भी हुआ और भय भी व्याप्त हो गया सबके अंदर। तो ऐसा नहीं है, हमारे ऋषि मुनियों की वाणी में तात्पर्य है और उस तात्पर्य के अनुसार हम लोग जीते। हम भी जब छोटे थे, हम भी वैज्ञानिक जो कहते हैं ना टेम्परामेंट, उसी विचार के व्यक्ति हैं, तो हम भी अपने गुरुओं की बात पर शंका उठाते थे। हम कहते थे कि ये कैसे हो जाएगा, फिर वो कहते थे कि अच्छा ठीक है, प्रयोग करके देख लो। और हमने जाने कितने प्रयोग किए हैं ऋषि मुनियों की वाणी के, और वो उनमें से लगभग में सफलता मिली है। तो हमको तब जाकर के विश्वास हुआ है। और आज भी हम इसीलिए शास्त्र के अनुसार चलने पर जोर देते हैं कि शास्त्र में जो त्रिकालज्ञ मुनियों के द्वारा कही गई बातें हैं वो व्यर्थ नहीं हो सकती, मृषा न होई देव ऋषि बानी। तो इसलिए ये कहा गया था कि अशास्त्रीय कार्य करेंगे तो आपका अहित होगा, तो अहित होने लग गया, अपमान हो रहा है। आज बाकी तो कुछ नहीं हो रहा है। देखिए, मुख्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पहले भी थे, आज भी हैं, और अब तो तीसरी बार के प्रधानमंत्री हैं, लेकिन वो पहली बार वाले प्रधानमंत्री में, वो दूसरी बार वाले प्रधानमंत्री में और तीसरी बार वाले प्रधानमंत्री में बड़ा अंतर है, है ना। जवानी का जो ये मसल होती है और बुढ़ापे की जो मसल होती है, वैसी परिस्थिति हो गई है। क्यों हो गई? आज आपको अपमान महसूस करना पड़ रहा है, आज आप उस गौरव से नहीं बोल सकते हो, ना अपनी पार्टी में ना दूसरे पार्टी में। तो ये परिस्थिति क्यों आ गई? कहीं ना कहीं आपके मान में, सम्मान में कमी आ रही है। तो हम ये कह रहे हैं कि पहले भी आपको सोचना चाहिए था और अभी भी सोचना चाहिए, क्योंकि जब जागे तभी सवेरा होता है। जब से व्यक्ति जान ले कि हमको अच्छे काम करना चाहिए, अभी भी कुछ अच्छे काम करें, अभी मौका है, अभी तो पूरी तरह से मौका तो उनके यहाँ से छीना नहीं है, मौका है, तो ऐसी परिस्थिति में अब उनको आगे आना चाहिए। और हमने उनको मौका भी दे भी दिया है। हमने कहा है कि आप गौ हत्या बंद करिए। ये आ, हमारे देश के सौ करोड़ के लगभग सनातन धर्मियों की हृदय की पीड़ा है कि गाय हमारी, हमको जिसको माँ कहते हैं, आप बताइए दुनिया में कोई संस्कृति नहीं है जो किसी को माँ भी कहे और उसको काट काट करके उसकी बोटी बेच करके पैसा भी अपने जेब में रखे। ये केवल हम हिंदुओं के ऊपर कलंक है कि हम जिसको माँ कहते हैं उसको भी मांस बेचते हैं और उसका पैसा अपने घर में रखते हैं। तो ये बड़ा कलंक, ये बड़ी पीड़ा हम हिंदुओं के हृदय में है। और हम अभी भी कह रहे हैं कि अभी भी कोई राजनेता, हम केवल मोदी जी की बात नहीं कर रहे हैं, हम कहते कोई राजनेता किसी पार्टी का संसद में बिल लेकर के आए गौ रक्षा का और वो कहे कि ये पूरे देश के सौ करोड़ के अधिक सनातन धर्मियों की भावना है, हम चाहते हैं कि इसको पूरा कर दिया जाए क्योंकि आज़ादी के पहले से हमने इनको आश्वासन दे रखा है। तो अगर अभी भी करते हैं, अभी भी सब लोगों को फिर से आएगा बल और आपके अंदर भी बल आएगा। पद रहे ना रहे लेकिन आपका सिर ऊंचा रहेगा। अच्छे काम तो करो आप। आप सोचते हो कि पद पर रहूंगा तब मेरा सिर ऊंचा होगा, ये गलत भावना है। पद पर रहने से सिर ऊंचा नहीं होता है, अच्छा काम करने से सिर ऊंचा होता है। तो आप ऐसे कुछ कार्य करिए जिससे लोक भावना को संतोष मिलता हो, तो निश्चित रूप से अभी भी आपका फिर से अभ्युदय हो सकता है।
शंकराचार्य जी, बीजेपी से कई नेता हैं, वो कहते हैं कि आप मोदी का विरोध करते हैं, चाहे राम मंदिर से लेकर और तमाम वो हुआ मुद्दे रहे हों। अभी आप एक शादी में गए थे, पीएम आपसे मिले भी थे, लेकिन उसके बाद क्या कारण है कि चीजें ठीक नहीं हो पा रही, या क्या वजह आपको लग रही है कि लगातार आपके विरोध के बाद भी आपकी चीजें नहीं सुनी जा रही हैं?
नहीं नहीं, बात यह है कि हमने मोदी का कभी नहीं विरोध किया। मोदी के विरोध का मतलब है कि मोदी को पद से हटाओ, मोदी का विरोध है, मोदी के तबीयत को खराब करो, मोदी के लोगों को खराब करो, ये यही सब विरोध है। हमने तो ये किया नहीं। उनके द्वारा जो कार्य किए जा रहे हैं उनमें से ऐसे जो कार्य जो धार्मिक दृष्टि से बहुत ब्लंडर थे, बहुत न किए जाने योग्य थे, ऐसे कार्यों का हमने विरोध किया। और हमारे विरोध में भी उनके प्रति एक अच्छी भावना छिपी हुई थी कि इनके हाथ से ये गलत काम ना हो, क्योंकि हम लोग देखिए लोक के साथ परलोक भी मानते हैं। तो हमारे मन में ये बात है कि हमारे जो नेता जिनको हम अच्छा समझते हैं, हृदय से प्यार करते हैं, कम से कम उनका परलोक ना बिगड़े।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया शंकराचार्य जी। कैमरामैन आकाश कुमार के साथ आनंद कुमार सिंह, news India, दिल्ली।